Hello guys, this is Raj and you are watching Gsearch. आज मैं बहुत दिन बाद ऐसा लाइव आप लोग से वीडियो बनाने के लिए मैं बैठा हूँ और आज जो मैं शेयर करूँगा ये cruiselife का जो आप लोग सुना है क्या cruiselife होता है, बहुत बिजी लाइफ होता है। तो बिजी कैसे होता है, क्या होता है, मैं क्यों नहीं वीडियो बनाता हूँ। मैं पहले बहुत ज़्यादा वीडियो बनाता था, बट उस टाइम मैं छुट्टी पे था, मैं वैकेशन पे था, इसलिए मैं मेरा घर से मैं वीडियो बनाता था free टाइम में। और अभी बहुत दिन बाद देखो, मैं पहले भी दो दो चार वीडियो मैं अपलोड किया हूँ, बट उसमें सही से एडिट नहीं किया हूँ। आ, कुछ वीडियो में तो मैं वॉइस भी नहीं डाला हूँ, ऐसा एक बैकग्राउंड म्यूजिक दे के मैं वीडियो अपलोड किया है। तो उसका एक रीज़न है, रीज़न ऐसा है क्या आ, हम लोग के पास ज़्यादा टाइम नहीं रहता है। जो क्रूज़ में ड्यूटी करता है ना, उसके लिए ज़्यादा टाइम नहीं रहता है। इधर जो स्केड्यूल होता है बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट स्केड्यूल होता है। स्केड्यूल बोले तो हर दिन में हम लोगों को ड्यूटी करने के लिए तीन बार जाना पड़ता है, समझ में आया। तो कभी भी अगर आप लोग क्रूज़ के लिए अप्लाई करना चाहता है, ये जो आ, आ, जो career है क्रूज़ का, इसमें आप लोग आना चाहते हो तो पहले से ये थोड़ा मेंटली प्रिपेयर हो जाइए, क्या ऐसा ऐसा हो, हो जाएगा आपके साथ। देखिए सैलरी का जो बात है, सैलरी आपको ह्यूज मिलेगा, सैलरी ह्यूज मिलता है। सैलरी के लिए ही हम लोग इधर आते हैं और कुछ नहीं है, ठीक है। और जिसको घूमना है फिरना है उसके लिए एक cruiselife सही है, क्योंकि जो ज़्यादा पसंद करता है घूमना उसके लिए एकदम परफेक्ट लाइफ है cruiselife. तो आज मैं शेयर करूँगा मेरा स्क्रीन पे, आप लोग थोड़ा सा देख लीजिए। उधर मैं मेरा स्केड्यूल का भी मैं डालूँगा डिटेल्स, स्केड्यूल क्लास कैसे बनता है। स्केड्यूल जो होता है ना, तीन तीन घंटा ड्यूटी होगा, आ, बीच में फोर्टी फाइव मिनट्स ब्रेक, बीच में वन आवर ब्रेक, ऐसा होता है। तो ऐसा करते करते आपको टेन टू इलेवन आवर्स हो जाएगा। बट अभी देखिए, अगर ब्रेक ड्यूटी होगा इलेवन ट्वेल्व आवर्स का, तो इसमें ड्यूटी ज्वाइन करने के लिए और ड्यूटी छोड़ने का टाइम ये तो आप फिक्स नहीं कर सकते हो ना, ये सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है। मान लीजिए आपके, आप कुछ काम कर रहे हो, वो काम छोड़ के आप नहीं आ सकते हो। अगर आप प्रोफेशनल आदमी हो तो आप तो काम ऐसा छोड़ के नहीं आ सकते हो, तो आपको वो काम फिनिश करके आना पड़ेगा, क्योंकि वो काम का जो क्रेडिट है वो आपको ही जाएगा। अगर काम गलत होगा तो उसका जो आ, क्या बोलता है, बदनामी है वो भी आपके ऊपर आएगा। तो कोई भी जो प्रोफेशनल बंदा है वो कभी काम छोड़ के नहीं आएगा, समझ में आया ना। कंपनी एक लगा देता है स्केड्यूल, क्या तीन घंटा आपका ड्यूटी है, बट वो तीन घंटा साढ़े तीन घंटा भी हो सकता है, और होता भी है, ऐसा नहीं है क्या नहीं होता है, ये होता भी है, हाँ, ये फैक्ट है। ये तो स्केड्यूल का बात गया। देखिए हम लोग को सुबह उठ के क्या क्या काम करना पड़ता है, हम लोग अभी मैं आप लोग से बताऊंगा।
कभी स्केड्यूल तो रहता है, देखिए जो क्रूज़ में काम करता है ना, इसका दो दिन का ड्यूटी होता है, बोले तो दो दिन का, बोले तो एक है सी डे, एक है पोर्ट डे। सी डे में क्या होता है, सी डे में समुंदर के बीच में रहता है क्रूज़। उस दिन काम बहुत ज़्यादा होता है। काम ज़्यादा कैसा है, नॉर्मली मेरा अगर स्केड्यूल लगेगा नॉर्मल दिन में तीन बजे से शाम को, अगर सी डे रहेगा तो सी डे में मेरे को बारह बजे काम पे ज्वाइन करना पड़ेगा, क्योंकि बारह बजे से आपको गेस्ट को देखना पड़ेगा। समझ में आया? क्योंकि समुंदर के बीच में सब गेस्ट रहता है तो उसको अच्छा से टेक केयर करना चाहिए। और पोर्ट डे में क्या होता है, पोर्ट डे में आधा से ज़्यादा गेस्ट पोर्ट में घूमने चले जाता है, वो लोग देखने जाता है जो साइट सीन, तो शिप खाली रहता है। उस टाइम क्या होता है, उस टाइम हम लोग भी घूमने चले जाता हूँ। ये शिफ्ट के ऊपर डिपेंड करता है कौन सा शिफ्ट में मैं जॉब कर रहा हूँ, वो उस हिसाब से मैं जा सकता हूँ बाहर। ये तो चला गया सी डे और पोर्ट डे का बात। अभी है सी डे में देखिए क्या क्या होता है। सी डे में मान लीजिए मेरा तो ड्यूटी ज़्यादा रहेगा, ये मैं बोल दिया हूँ, बट पोर्ट डे में कभी कभी होता है हम लोगों का सी लाइफ में जो मैरीटाइम लॉ है उसको सब कुछ फॉलो करना पड़ता है। तो कभी क्या बहुत तरह का ट्रेनिंग होता है इधर, बहुत तरह का ट्रेनिंग। कभी क्राइसिस मैनेजमेंट हो रहा है, कभी फायर डील हो रहा है, कभी बहुत तरह का, मैं क्या बताऊंगा उसके लिए, इतना ज़्यादा ट्रेनिंग है इधर, ठीक है। कैसे रहना चाहिए, कैसे बिहेव करना चाहिए, क्योंकि इधर one sixty two, more than one sixty two nationality काम करता है हम लोगों का कंपनी में। तो one sixty two nationally nationality जो है, इन लोग से कैसे आप बिहेव करोगे, ये बिहेव करने के लिए भी ये लोग सिखाता है क्या कैसे बिहेव करना है, क्या करना है, तो इसके लिए भी ट्रेनिंग होता है। तो हर एक ट्रेनिंग देखिए, अभी अभी जो फील्ड में आप रहोगे, मान लीजिए आप हाउसकीपिंग में काम करते हो, तो हाउसकीपिंग आप मान लीजिए जो आप इंडिया में काम करते हो, क्या दूसरा कोई कंट्री में काम करते हो, हाउसकीपिंग का जो लाइफ होता है वो एक डिफरेंट लाइफ होता है। जब आप इंटरनेशनल ग्लोबली काम करोगे उस फील्ड में, इधर आपको मशीनरी बहुत सारा मिलेगा। Not only housekeeping, every department there are lots of machinery. तो आपको ये लोग ट्रेनिंग देता है क्या कैसे उसको ऑपरेट किया जाता है, ये जो केमिकल है केमिकल का यूसेस कैसे होता है। तो बहुत तरह का ऐसा, मैं एज ए एग्जांपल हाउसकीपिंग बोल रहा हूँ, बट ये हर एक डिपार्टमेंट में ऐसा होता है। बार के लिए भी होता है, जो प्रोडक्शन किचन है किचन के लिए भी होता है, और जो फ्रंट ऑफिस है फ्रंट ऑफिस के लिए भी होता है, ठीक है। इधर गेस्ट गेस्ट सर्विस होता है, गेस्ट सर्विस के लिए भी, भी होता है। जो रिटेलर रहता है, जो लोग प्रोडक्ट सेल करता है इधर, उन लोगों के लिए भी होता है। हर एक हर एक डिपार्टमेंट में हफ्ता में एक एक बार करके ट्रेनिंग होता है। ये ट्रेनिंग कभी दो घंटा होता है, कभी तीन घंटा होता है। अभी आप सोच लीजिए, आपका जो ड्यूटी टाइमिंग है, मान लीजिए आप बारह घंटा ड्यूटी किया, उसके बाद तीन घंटा ट्रेनिंग है, तो पंद्रह सोलह घंटा हो गया। तो इसके बाद आपको सोना है, घर में बात करना है, फिर ये सब करना बहुत मुश्किल है। इसलिए शिप लाइफ थोड़ा डिफरेंट लाइफ है। पैसा आपको मिलेगा, पैसा एकदम भरपूर मिलेगा, इसमें कोई शक नहीं है। बट जो लाइफ है ये थोड़ा डिफ़िकल्ट है, थोड़ा डिफ़िकल्ट, थोड़ा चैलेंजिंग लाइफ है। और आपको एकदम बोले तो फिट रहना चाहिए, फिट। कोई भी ऐसा हालात है, कोई भी ऐसा सिचुएशन आया आपके सामने, उसको स्ट्रगल करने के लिए, उसको झुकाने के लिए जो जो करना है आपको करना पड़ेगा। तो इसलिए आपको एकदम फिट रहना चाहिए। और फिट रहने के लिए जो शिप का रूल्स होता है ना, इसमें है क्या आपको एक्टिव रहना चाहिए। तो ये एक्टिव करने के लिए मैनेजमेंट क्या करता है, आपको कुछ ना कुछ काम दे के बिजी रख देता है। ये एक ह्यूमन साइकोलॉजी है। आपको अगर जितना बिजी रखेगा, आपका दिमाग को जितना काम कराएगा ये लोग, तो आप उतना एक्टिव रहोगे। ऐसा होता है क्या, देखो जब अब हम लोग बाहर में काम करता हूँ, बोले तो लैंड पे काम करता हूँ, उतना खतरा नहीं रहता है लैंड पे, बट इधर शिप में ज़्यादा खतरा है। कोई दो मिनट में कुछ भी हो सकता है, समझ में आ रहा है ना। तो इसलिए क्या होता है, ये लोग इतना एक्टिव करके आपको रखेगा, हर एक सिचुएशन में आपको इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिए फायर ड्रिल में अभी बोला ना, फायर ड्रिल भी है, बहुत सारा ऐसा है, इवैक्यूएशन है और क्या क्या है। मान लीजिए एक बच्चा गुम हो गया, अभी इतना दस हज़ार गेस्ट है ऊपर, तो आपको ढूंढना चाहिए, तो वो ढूंढोगे कैसे, इसके लिए स्किल है। तो ये सब आपको सिखाया जाएगा, कैसे वो बच्चा को ढूंढ के लेके आना चाहिए, कहाँ पे उसको जमा करना चाहिए, ये सब बहुत सारा सिस्टम है। इतना बड़ा क्राउड है, बोले तो टेन थाउजेंड बोले तो आपको समझ में आ रहा है, टेन थाउजेंड पीपल्स जा रहा है और वो उसके अंदर आप एक क्रू है। आ, हम अकेला नहीं है, इसमें बहुत सारा बंदा रहता है। तो इन लोगों को सबको क्या होता है ना, ट्रेनिंग दिया जाता है। ट्रेनिंग देने का बाद हर एक सिचुएशन मुकाबला करने के लिए, देखिए हम लोग ऐसा स्टेशन बिल कार्ड दिया जाता है। देखिए स्टेशन बिल कार्ड है, इधर नंबर है स्टेशन बिल कार्ड का नंबर, और इधर ग्रुप नंबर भी है। तो ये कार्ड भी हम लोग के पास रहना चाहिए। देखिए ये मेरा पास भी है, ऐसा झूल रहा है, ये देखिए मेरा स्टेशन बिल कार्ड। तो इसमें क्या होता है ना, इमरजेंसी ड्यूटी होता है, क्या ड्यूटी हमको करना चाहिए इमरजेंसी सिचुएशन पे, उसमें सब लिखा हुआ रहता है। और उसके लिए अलग-अलग ट्रेनिंग हम लोगों को दिया जाता है। ये ट्रेनिंग ऐसा नहीं है कि साल में एक बार दे दिया बस हो गया, ऐसा नहीं है। ये हर एक वीक पे चलता है। तो हर एक वीक पे मान लीजिए आपको तीन ट्रेनिंग आ गया, तो समझ में आ रहा है ना कितना बिजी स्केड्यूल आपके लाइफ में होगा। तो ऐसा होता है, आपको एक्टिव रखने के लिए जो कंपनी का प्रोसेस है ऐसा ही है।
अगर कोई भी मेरे को वीडियो अभी मैं फ़िलहाल देख रहे हो तो सबके लिए मैं बोलना चाहता हूँ, देखिए क्रूज़ में आना जो है एकदम बोले तो जितना डिफ़िकल्ट है, काम जाना भी उतना डिफ़िकल्ट है। बट एक बार आपका काम मिल गया तो मान लीजिए ये सरकारी नौकरी से भी अच्छा है। जो गवर्नमेंट जॉब करता है ना, पाँच से नौ और पचास हज़ार उठाता है, उससे बहुत गुना अच्छा है। और डिफ़िकल्ट है काम मिलना, ये मैं मानता हूँ। बहुत सारा डॉक्यूमेंटेशन अरेंज करना पड़ता है, बहुत कुछ करना पड़ता है। जो प्रोसेस कर रहे हैं अभी मैं सबको वही बात बोलूँगा, ध्यान से जो जितना भी प्रोसेस है आप लोगों को करिए। टाइम लगता है इसमें छः सात आठ महीना भी लग सकता है, कभी-कभी उससे ज़्यादा पहले भी हो सकता है, बट बहुत ज़्यादा टाइम देने का काम है ये। बट एक चीज़ अच्छा से आप लोग ध्यान में रखिए, जो काम ज़्यादा टाइम में बनता है वो काम अच्छा होता है। ऐसा नहीं है जल्दीबाजी में आपको इंडिया में हर एक जगह में सीवी डाल दो ना, तीन चार दिन में काम मिल जाता है। बट वो, वो काम जाने का भी जो डर है उतना जल्दी जा, जा रहता है, समझ में आ रहा है। तो कभी भी कोशिश कीजिए क्रूज़ में आने के लिए और ये जो चैलेंजिंग लाइफ है इसको झेलने के लिए, समझ में आ रहा है। अगर आप एक बार झेल लिया कोई मुश्किल नहीं है। एक कॉन्ट्रैक्ट आप, आप अगर सक्सेसफुली कटा लिया ना, कोई मुश्किल नहीं है। फिर भी आप सोचो उसके बाद हाँ मैं सही डिसीज़न लिया था। और इस वीडियो में और कुछ बोलने के लिए नहीं है, क्योंकि मैं बहुत दिन बाद आया हूँ इस वीडियो में, और मैं सोचा था कुछ बनाऊंगा बनाऊंगा करके मैं सोच रहा था, बट मौका नहीं मिल रहा था, इसलिए आज थोड़ा सा टाइम मिला है। अभी मैं ड्यूटी जाऊंगा, थोड़ा मैं प्रिपेयर हो गया हूँ, थोड़ा और भी बाकी है, नेम टैग लगाना बाकी है, ये सब लगाऊंगा और जाऊंगा। तो मेरा वीडियो देखते रहिए, अगर कुछ है शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, ठीक है। तो मैं कमेंट में आऊँगा, आप लोग को हेल्प करने के लिए कोशिश करूँगा। Thanks for watching Gsearch.